नमस्ते जी, Dhairyawan healing science से मैं हूं Dhairyawan, आपका अपना हीलिंग मास्टर। दोस्तों, किडनी फंक्शंस के डिसऑर्डर्स बहुत ज़्यादा आते हैं आपके पेशेंट्स के लिए बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं आपके पास। आप हीलर्स को बहुत सारी किडनी से रिलेटेड प्रॉब्लम देखने को मिलती है, तो कैसे इसे हील करें, इस पर आज मैं आपको पूरा कंप्लीट प्रैक्टिकल वीडियो बताऊंगा, पूरा तरीका समझाऊंगा। <clears throat> ठीक है, सबसे पहले जानना बेटा, किडनी का रंग कौन से चक्र से जुड़ा हुआ है? सैक्रल चक्र, स्वाधिष्ठान चक्र। ठीक है, स्वाधिष्ठान चक्र से जुड़ा हुआ है किडनी। तो किडनी की हीलिंग, या किडनी में स्टोन है, किडनी में इन्फेक्शन है, किडनी में स्वेलिंग है, किडनी प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है, वाटर पास नहीं कर पा रहा है, सिकुड़ गया है, किडनी फेल होने के कगार पे या एक किडनी फेल हो गया है, उस कंडीशन में कैसे किडनी की हीलिंग करेंगे, ये आज के वीडियो में हम समझेंगे। तो चलिए हम प्रैक्टिकल उस जगह पे चलते हैं जहां हम किसी की हीलिंग कर रहे हैं।
तो ये है वो मरीज जिनका हम किडनी का इलाज करने वाले हैं। बेटा समझना, सारी प्रक्रिया तो हीलर्स जानते हैं, मैं मोटी मोटी बात बताऊंगा। आप देख रहे हैं ग्रीन कलर के चादर में मैंने इन्हें लिटाया है। हीलिंग के लिए जो सबसे अच्छा है, या तो आप अपना ध्यान वाला आसन में इन्हें लिटा लीजिए जिसमें आप खुद ध्यान करते हैं, या फिर हरा चादर सबसे अच्छा होता है। हमारे इंडिया में और बहुत सारी कंट्री में मेडिकल में भी, डॉक्टरी के प्रोफेशन में भी इस हरे रंग का ही प्रयोग करते हैं। बेटा समझना, सैक्रल चक्र कहाँ होता है? नेवल से बस थोड़ा नीचे। तो सैक्रल चक्र के लिए हम कौन से क्रिस्टल से हीलिंग करते हैं? Carnelian stone. Carnelian stone. तो ये लामा फेरा की छड़ी है जिसमें कार्नेलियन स्टोन लगा हुआ है। कई लोगों को, कई हीलर्स को कार्नेलियन स्टोन सूट नहीं करता है, तो इतना सारा कार्नेलियन यूज नहीं करते हैं। तो जो आपके मास्टर हैं वो आपको बताएंगे कि आपके लिए कौन सी छड़ी ज़्यादा उचित है। ठीक है, तो ये हो गया कार्नेलियन स्टोन। ये जो हर रेकी हीलर के पास तो होना ही चाहिए। 7 चक्रा पेंसिल, इसमें केवल स्फटिक नहीं है, क्वार्ट्स नहीं है, तो क्वार्ट्स के लिए अलग पेंसिल ले सकते हैं। मैं आपको 7 चक्रा क्रिस्टल में कार्नेलियन होता ही है क्योंकि वो ऑरेंज कलर का होता है। तो कार्नेलियन स्टोन आप या तो 7 चक्रा में जो कार्नेलियन है वो वैसे भी है, तो आप उनके सैक्रल चक्रा में रख लीजिए, स्वाधिष्ठान चक्रा में रख लीजिए, ठीक है। या फिर आपके पास 7 चक्रा के जो अलग अलग पिरामिड्स हैं, या तो सातों चक्रों में रख लीजिए या तो सिर्फ स्वाधिष्ठान चक्र में रख लीजिए, ठीक है। सैक्रल चक्र, मूलाधार चक्र का अगर कोई प्रॉब्लम होगा तो मूलाधार चक्र में रखेंगे, ठीक है। और वैसे ही अगर मणिपुर चक्र में कोई है तो मणिपुर चक्र में, मूलाधार चक्र में रखना होगा तो मूलाधार चक्र में। तो ये बेटा एक हीलर और एक मरीज के बीच का जो एक आस्था और विश्वास का जो बंधन है उसको ध्यान में रखते हुए आपको करना है। अगर मरीज बहुत तकलीफ में है तो वो ज़रूर कराएगा, नहीं तो उनके प्रतीक चिन्ह में भी ये चीज़ किया जा सकता है। जैसे कि कोई तकिया, जैसे ये तकिया है, अब इसे हम मरीज़ का प्रतीक चिन्ह मान लेते हैं और मरीज़ के ही स्वाधिष्ठान चक्र में उस पिरामिड को रख लिया है ना। तो या फिर आपके पास कुछ हीलर्स के लोगों को हम ये बताते हैं कि जो बहुत करुणामय हैं, जो भावनात्मक रूप से बहुत भावुक हैं, तो उनको पिरामिड की जगह ये हार्ट स्टोन रखना चाहिए 7 चक्रा का। तो 7 चक्रा के इस हार्ट स्टोन को भी आप अपने मरीज के स्वाधिष्ठान चक्र में रख दीजिए या फिर उसके प्रतीक में रख दीजिए, ठीक है। अब रख दिए हो, हम फिलहाल के लिए पिरामिड को रख देते हैं, इसका कोई काम नहीं है। 7 चक्र अगर हीलिंग कर रहे हैं तो 7 चक्रा में सब चीज़ को ऐसा ऐसा आप रख सकते हैं, अभी उसकी चर्चा नहीं करेंगे, समझना। अब आपके पास 7 चक्रा के ही पेंसिल है। अब कौन कौन से सिंबल बनाएंगे? अगर थर्ड लेवल तक हो, चौकुरे, सेहेकी और डाइकोमियो बना लीजिए। अगर ग्रैंड मास्टर सीख चुके हो तो डाइमोको, अंतःकरण, और क्योंकि किडनी भी मूलाधार के आसपास ही होता है इसलिए आंख सिंबल बना लेंगे। इन तीनों सिंबल्स को बनाने के बाद आप इस पिरामिड में उसे भेजिए। दोनों हाथों की ऊर्जा को अपने पेंसिल में और पेंसिल की सारी ऊर्जा को इस नोक से इस नोक पर भेजिए। वहां से वो मल्टीप्लाई होकर के, एम्पलीफाई होकर के उनके स्वाधिष्ठान चक्र में जाएगा। कौन से कलर की ऊर्जा ब्रह्मांड से उतरा? आपने सारी कॉलिंग, सारे हीलर्स को पता है अपनी कॉलिंग कैसे करते हैं। तो ब्रह्मांड से उतरने वाली इस पवित्र ऊर्जा को, इस हीलिंग एनर्जी को, स्वर्ण ऊर्जा को अपने सहस्त्रार चक्र में ग्रहण कीजिए।
सातों चक्रों को ऊर्जावान करते हुए, अपनी हथेलियों में उस ऊर्जा को महसूस करते हुए, परमात्मा से प्रार्थना करते हुए, अपने गुरुओं को याद करते हुए, अपने मास्टर्स को याद करते हुए, अपनी सारी ऊर्जा को अपने हथेली में लेकर के इस पेंसिल में के थ्रू, इन सातों चक्रों के पत्थरों के थ्रू इस पिरामिड में भेजिए। और क्योंकि स्वाधिष्ठान चक्र के लिए है तो आप या तो गोल्डन कलर की एनर्जी भेजिए या फिर ऑरेंज कलर की। सबसे बेस्ट होगा एकदम स्पेसिफाई हो जाइए, ऑरेंज कलर की ऊर्जा को आप भेजिए। तो आप समझना बेटा, अब आपको सब कुछ दिख रहा है, आप इनके शरीर को अपने आंखों के एक्सरे की तरह से देखिए। स्वाधिष्ठान चक्र यहाँ पे, यहाँ पर किडनी है। अब यहाँ पे मैं वो नहीं कर रहा हूँ, साइकिक सर्जरी नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ इस ऊर्जा को यहाँ जो मैंने इस पिरामिड में डाली है 2, 2.5, 3 मिनट के लिए, 3 मिनट तक मैंने इसमें डाल दिया और अब ये सारी ऊर्जा बहते हुए किडनी के आसपास पहुंच रही है। अब ये क्या करना है आपको, इस ऊर्जा को बहते हुए देखना है। जरूरत पड़े तो ऊर्जा को अपने पेंसिल के थ्रू वहां बहने के लिए इशारा भी करना है। और जब ऊर्जा यहां बहने लगे तो उसी समय इसके शरीर से जो नकारात्मक ऊर्जा है उसे अपने पेंसिल से ही खींच कर निकालें और यहाँ पर या तो एक नमक का पानी रख लें या तो एक अग्निकुंड रख लें, या अपनी कल्पना शक्ति से भी अगर आप बना सकते हैं तो काफ़ी है। लेकिन कल्पना शक्ति से बनाने के बाद हम क्या उसको वहीं भूल जाते हैं, उसको हम ब्रह्मांड के हवाले नहीं कर पाते। तो असली रख लें, नहीं तो कल्पना बना लें। और ध्यान रखें कि कल्पना से बनाने के बाद उसको यहाँ से भेजना भी है, विलीन भी करना है। तो 3 बार ध्यान रखना, हमने पहले इनकी नकारात्मक ऊर्जा क्लीन नहीं करी, पहले हमने इसमें ऊर्जा डाली है ऑरेंज कलर की, उसके बाद इसकी इनकी क्लीनिंग करी है। क्लीनिंग होने के बाद अब आप फिर से अपनी पिरामिड को अपनी पेंसिल से इस तरह से छू लेंगे और फिर से अपनी ऑरेंज कलर की ऊर्जा इसमें बहाना शुरू कर देंगे।
कई तरीके होते हैं, ये भी एक तरीका होता है, सिर्फ ये भी एक तरीका होता है। हृदय चक्र में हाथ रखकर भी एक तरीका होता है। ये तो पेंसिल्स हो गया। अगर आपके पास कार्नेलियन स्टोन का स्टिक है या 7 चक्रा स्टिक भी है जिसमें स्फटिक लगा हुआ है, लामा फेरा स्टिक भी कहते हैं, आप उससे भी यही काम कर सकते हैं। हर चीज़ के लिए अलग अलग स्टोन, अलग अलग स्टिक खरीदने की ज़रूरत नहीं है। 2, 4, 5 चीज़ ही आपके सब में काम आती है। जैसे 7 चक्रा के आपके पास पिरामिड हो गया, 7 चक्रा का आपके पास स्टिक हो गया, सारे हीलिंग में काफ़ी होगा। बस क्लियर कॉर्ड्स आपके पास नहीं है तो वो भी ज़रूरत पड़ने पे आप इस्तेमाल करेंगे। बाकी बहुत सारा क्रिस्टल को रखने से कोई फ़ायदा नहीं है बेटा। मेन होता है आपकी ऊर्जा हाथों में होती है, है ना, प्राण ऊर्जा आपके भीतर है। ये सारी चीज़ें टूल्स हैं, ये सब बैटरीज हैं जो चार्ज होते हैं, है ना, ये सब चार्ज होते हैं और कुछ नहीं, आपकी ऊर्जा से ये सब चार्ज होते हैं। तो <clears throat> अब इसके साथ साथ अगर ये बच्ची जो किडनी की समस्या से गुजरी हुई है तो इनको काफ़ी ज़्यादा ट्रॉमा है, आघात है, हृदय आघात है, तो आप उनके हृदय चक्र को भी इस तरह से हील कर दीजिए। अगर अलग अलग स्टोन है तो हृदय चक्र में रख लीजिए, नहीं तो इसको ही उठाकर हृदय चक्र में रख लो और थोड़ी हीलिंग उनके हृदय को भी दे दो ताकि उनका हृदय शांत हो, मन शांत हो। ठीक है, तो इस तरीके से आप किडनी की हीलिंग करेंगे। और डिटेल क्योंकि इस तरह से पब्लिकली आपको नहीं, लेकिन जैसे कि जो लोग हीलर्स हैं वो जो जानते हैं उनके मास्टर सिखाते हैं, जब भी मैं भी किसी हीलर को सिखाता हूँ <clears throat> तो और गहराई जो मैं लेकर के जाते हैं, अभी लेकर जाऊंगा तो आप बोर हो जाएंगे और समझ भी नहीं पाएंगे। ये तकरीबन मोटी बात है जिससे हीलिंग होती है। ठीक है, ऑरेंज कलर का स्वाधिष्ठान चक्र, ऑरेंज कलर की हीलिंग। ठीक है जी।
तो देखा आपने किस तरह से हमने एक मरीज की हीलिंग की। यही प्रोसेस आपको दोहराना है, यही प्रोसेस। किडनी का प्रॉब्लम कितना है उसके हिसाब से होता है, कभी 45 दिन, कभी 60 दिन और कभी 180 दिन तक की भी हीलिंग होती है। किडनी फेलियर की कंडीशन में तो 360 डेज तक की हीलिंग हमने की है और दोनों किडनी को रिकवर किया है। इसके साथ किडनी से जुड़े कुछ परहेज होते हैं जो मेडिकली आपको डॉक्टर समझाते हैं, वो कराना ही चाहिए। जैसे कि पानी की मात्रा कितनी है, कितनी लेनी चाहिए, सीधे पानी ना पी करके फलों का सेवन करना चाहिए या ऐसी चीज़ों का सेवन करना चाहिए जिसमें पानी की मात्रा ज़्यादा है, तो उससे किडनी पर लोड कम पड़ता है। ज़मीन में खाली पैर 1 घंटा रोज़ चलेगा मरीज़ जिससे भी ये प्रॉब्लम है।
खाली पैर ज़मीन पे, मिट्टी पे, बालू पे, घास पे सूर्य की ऊर्जा लेगा। मतलब सुबह सुबह 6, 6:30, 7 बजे वॉक करने निकल जाए गार्डन पे, है ना। सनलाइट को अपने ऊपर पड़ने दे, शरीर के ज़्यादातर अंग को सनलाइट के लिए ओपन छोड़े या पतला कपड़ा पहन के निकले। तो ये सब तरीके होते हैं जिससे किडनी बहुत जल्दी हील होता है, ठीक है जी। और एंड सबसे इम्पोर्टेंट जो मैं हमेशा सिखाता हूँ, जब भी किसी की हीलिंग करा रहे हैं फास्टिंग ज़रूर कराएं। 12 से 14 घंटे की फास्टिंग रोज़, मतलब रात को 8 बजे खाया तो सुबह 8 बजे तक कुछ नहीं खाएंगे, ठीक है। और पहला आहार सबसे दिव्य होना चाहिए, प्राण ऊर्जा से भरा होना चाहिए। टी, कॉफ़ी या चाय ये सब नहीं होना चाहिए, दिव्य होना चाहिए। नारियल का पानी, हल्दी वाला पानी, हाथ से निकाले हुए फलों का रस, है ना, इस तरीके की चीज़ें को दिया जाए। फलों का रस भी मैं साइड करूँगा, नारियल का पानी, हल्दी पानी, शहद का पानी, ये सब प्राण ऊर्जा से भरे हुए होते हैं। सफ़ेद पेठा जिसे बोलते हैं, अलग अलग राज्यों में अलग अलग कहा जाता है, हमारे छत्तीसगढ़ में इसे रखिया कहा जाता है। तो सफ़ेद पेठा जिससे पेठा बनता है, मिठाई बनती है, उस पेठे का जूस, उस पेठे का रस, उसे निकाला, गुदे को बाहर निकाला, मिक्सी में फेंटा और उसका रस निकाल के पीना, ये प्राण ऊर्जा से भरा हुआ है। ये सिर्फ किडनी पेशेंट के लिए बात नहीं बोल रहा हूँ बेटा, हम सबके लिए बहुत ज़्यादा प्राण ऊर्जा होता है इसमें, तो इससे हीलिंग बहुत तेज़ी से होती है। तो आशा करता हूँ आपको ये विधि बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। मिलते हैं आने वाले अध्यायों में, तब तक के लिए नमस्ते जी।